इन सबकों मैं प्रणाम करता हूँ भाईयों फिर से मैं बात बुलना चाहता हूँ जो थोड़ी दिन पहले मैंने कहा था ना मर्दों की सरकार है ना मर्दों की ना मर्दी बोलते भाई सब बार बलीगे इसको क्या उससे डरते क्या उससे उससे डरते क्या हम विकास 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 बोलते रहे विकास तो कुछ हुआ नहीं विकास के करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता जब विकास नहीं हुआ तो सब ये उल्टे कामा चल रहे है देश की भोली भाली जनता को बेकूप बना के अंग्रेजों की जो पॉलिसी है डिवाइड एंड रूल वो अपना रहे हैं लेकिन उनकों ने पता हम भी किस मिट्टी के बने हैं अभी भाई साब मुलारा जीन बहुत अच्छे वले सारे जहां से अच्छा हिंदूस्ता हमारा ये गुलिस्ता हमारा जो बुले नोंने हिंदूस्ता एक बगीचा गुलिस्ता है और इसमें हर परकार के गुलाब है कोई लाल है गुलाबी है पीला है हर तरह के गुलाब है और सबकी अलग-अलग महक है खुजबो है आज सबर में पान साड़े पान बेज उठता हूं तो सामने से मंदिर के घंटे की आवाज आती है वो भी बहुत अच्छा लगता है मुझे फीदर से अजान की आवाज आती है अल्लाहु अक्बर की व लगता खुड़ा मालिक सब एक सबरी काहिता है इदर से गुर्धारे से भी वहाज आती है बुले सो निहाल साथ स्रियाकाल साथ स्रियाकाल मतलब सत्य की जीट हो और सत्य की जीट होके रहेगी ये जो आरेसे से संगी वाले जो है न इन्होंने कुछ किये नहीं इन्होंने मैं आरेसे संगी वालों को पूछना चाहता हूँ कोई एक तो भी आत्मी बता दो यार तुमारा जो देश के लिए शहीद हुआ कोई फासी पे लड़का हो इन्हों तो स्रिफ मुगबरी करते रहें अंग्रेजों की जीहाजूरी करते रहें अंग्रेजों की और माफी नामे लिखे देते रहें और हमारे उन्हों बोल रहें जैना तुम गद्दार है गद्दार को नहीं जो अंग्रेजों की जीहाजूरी करें मुखबरी करें आज अज उन्हों थोड़े से बड़े हो गए पहले चड़ी पेंते थे अभी पैंड पेंट रहे हैं उन्हों तो मैं आरे से संगी वालों को बताना चाहता हूं भाई पहले तो अश्पाक उल्ला खान जी उनको आधाप करता हूँ मैं बहुत हमारे कुरांती का रही होगी कि कहा ऐसे कुरांती का रही हूं कि मैं लिस्ट लेकि buenas को आज नहीं पहले जाता हूं आरे से स्वालों को खान अब्दूल गफार खान जी 90 साल की उमर थी इनकी 45 साल जेल में रहे लेकिन कभी माफिय नहीं माँगी और मरनो प्रांख इनको भारत रतन दिया गया क्यों दिया गया भै देश भक्ति अबास तयाब जी 1932 में जब गांदी जी नमक का कानून तोड़ने लिए निकले थे तो उनके साथ में अबास तयाब जी थे तो गांदी जी ने बहुत है कि भाई बने साथ में चलना है और इतने हजार लाखों की संक्या में नमक के दाण्डी आत्रा में करांती कारी निकले थे उसमें अबास तयाब जी भी थे नेता जी शुबास चंदर भोस उनके साथ में जो करनल थे उनके साथ में लाश्ट में जब उनका क्रैश हो गया था प्लेन जो आजाद हिंद फौज की स्थापना करे थे नेता शुबास चंदर भोस जी करनल का नाम है हविबुल रह्मान जी करनल हविबुल रह्मान जी निता जी शबास चानर भोज जी के साथ में लाश्ट में जब उनके प्लाइन क्रैश्ट चोगा तो उसमें भी उनों शेहिद हो गए ऐसे अंगिनत है भई अंगिनत में बताता हूं तुम्हारे को मुसल्मान ने देश के लिए क्या किये मुसल्मान कितने देश के लिए कौम के लिए अपने इसके लिए देश भक्ति के लिए लड़े और आरे से सालों को भी चलेंज करता हूं बाई तुम बता दो कोई एक है कुमारा कोई नहीं वह इनका है तो भाई हो एक बिलिस्ता हैं और डक्र-बाबा साहिब अमिर करजी ने जो सभिधान दिया ला है देश को सभ में अच्छा सभिधान दिया ला है इसमें सभी धर्णों को जीने का हक दिया ला है यहां तक की यो खातीन बोलते हैं इस तरी लीडीज उनको भी अपने जीने का हख दिया है तो देश तभी आगे बड़ेगा जब सब को मिलके साथ को साथ मिले के चलना पड़ेगा आपको कुछ नहीं देश को बरबाद कर दी है इन्होंने सब चीज़े बेज़ दी हैं इन्होंने बेज़ेशनेल देश की जो जो चीज़े होती है वो देश की जनता की लोगों की होती है देश की अमानत देश की जनता की होती है आज इन्हों बैठे हैं सिर्फ एक अदमी को फैदा पहुंचाने के लिए देश की अमानत पुरा बेच रहा है देश का GDP गिर चुका है महेंगा ही बढ़ चुकी है बेरोजगरी बढ़ चुकी है सबसे ध्यान हटाने के लिए इन्हों जो डिवाइडें डूल का अपना रहे ह यह चलने वाला नहीं है देश में बहुत फश्यार लोग बठे हुए हैं और सब को पता है और आगे बिलकुल यह गद्धी पेसा ऐसे बुरी मौत से ग्रेग आप बोलने ही सकेंगे अपने कोई स्कूल नहीं बनाया है कोई हस्पताल नहीं बनाया है कुछ नहीं किया इसने भार जाके देखे हैं आप रदेश के विकास विकास कुछ विकास हो नहीं सका इसका तो दुसरे तरफ से कामा कर रहा है यह तो भाई मैं दो तिन नारे दूंगा काफी दिर से आप लोग ब किसके पुर्खे आपके हमारे पुर्खे लड़ेते हैं इनके लड़ेते हैं मुगमरी करें इनुने जिहा जूरी करें तो भायों पुर्खे लड़ेते गोरों से हम लड़ेंगे चोरों से तक तो बदल दो ताज बदल दो बैमानों का राज बदल दो बैमान को वो मोदी जो देश की हमारत बेच रहा है वो वो बैमान है देश के साथ गद्दारी कर रहा हूँ और हमारे को गद्दार हो बलता हूँ हर चीज बेच दिया उसने 35% डेश पुरा और मेरी कौम मेरे साथ में साथ है भई मैं परसु जो बोला था सभी सिक्त भाई आप देख रहे हैं सभी जगाथ आपके साथ में हैं और ये सब की लड़ाई है ये आपकी भी लड़ाई है हिंदु की मुस्लिम की सभी जगों की सिक्षों की सब की लड़ाई है ये किसी एक कौम की लड़ाई नहीं है बिलकुल इंशालला ये खत्म हो जाएगा कन निकलो भार मकानों से जंग लड़ो बैमानों से निकलो भार मकानों से जंग लड़ो बैमानों से फिर से मैं युक्रांति का रिये उनको प्रणाम करता हूँ और डाक्टर बाबा साहब अम्रेकर जी को माह मानव जी को जो एक वत अच्छा है उन्होंने सवीधान देश को दिया है और हम सवीधान के उस पर चलने वाले हैं ये देश समीधान से चलेगा भाईों मैं आपको कहना चाहता हूँ कि ये लड़ाई हम जीत के रहेंगे इंशालला हम ये लड़ाई जीत के रहेंगे इंकलाब इंकलाब जाए हिन